मेडिसिन और हेल्थ से संबंधित जानकारी के लिए सब्सक्राइब करें MirzaAsfak के चैनल को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए।
नमस्कार, आदाब, मैं आपका दोस्त फार्मासिस्ट अशफाक स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो में बात करेंगे Montair LC tablet के बारे में, जानेंगे इसे कब कब यूज़ किया जाता है, कितने डोज में लेने पर सही रिजल्ट मिलता है, इसके क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं और किन व्यक्तियों को इस टैबलेट को नहीं लेनी चाहिए। तो पूरी जानकारी के लिए बने रहिए हमारे साथ। Montair LC tablet एक कॉम्बिनेशन दवा है जिसके अंदर Levocetrizine और montelukast अवेलेबल रहता है। अगर इन दोनों कॉम्बिनेशन की स्ट्रेंथ की बात की जाए तो Levocetrizine 5 मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में और montelukast 10 मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में अवेलेबल होती है। इसे सिप्ला लिमिटेड बनाती है, जो कि एक भरोसेमंद और पॉपुलर फार्मास्यूटिकल कंपनी है। अब जान लेते हैं Montair LC tablet के और कौन-कौन से अल्टरनेट ब्रांड मार्केट में अवेलेबल है। तो Montina L tablet, solitaire tablet, levocet M tablet, Monticap etcetera आसानी से मेडिकल स्टोर पर मिल जाते हैं। इन सभी ब्रांड में भी Levocetrizine और montelukast ही मिला रहता है। तो इनमें से जो भी टैबलेट आपको आसानी से मिले, कोई भी टैबलेट ले सकते हैं। अब जान लेते हैं इसके यूज़ के बारे में कि किन-किन कंडीशन में इसे यूज़ किया जाता है। तो वीडियो के शुरू में ही हमने जाना कि Montair LC tablet में Levocetrizine और montelukast होते हैं। Levocetrizine antihistaminic और montelukast leukotriene antagonist की तरह काम करता है, जिसके कारण इसे allergic condition में यूज़ किया जाता है। allergic rhinitis, जिसमें व्यक्ति के आँख, नाक से पानी आता है, इसके अलावे छींके आना, नाक बंद होना, ड्राई cough यानी सूखी खांसी होना, या इसके अलावे स्किन में एलर्जी हो, जैसे स्किन में खुजली होना या redness हो जाना, या इंसेक्ट बिटिंग मतलब किसी कीड़े मकोड़े ने काट लिया हो, तब ये टैबलेट दी जाती है। अगर किसी व्यक्ति को सांस लेने में परेशानी हो तब भी यह टैबलेट दी जाती है। asthma यानी दमा में भी इसे सपोर्टिव मेडिसिन के रूप में यूज़ की जाती है। अब जान लेते हैं इसके साइड इफेक्ट के बारे में। तो इसका जो कॉमन साइड इफेक्ट है वह है नोजिया होना, वोमिटिंग होना, चक्कर आना, सिर में दर्द होना, डिजीनेस होना, इसके अलावे ड्राई माउथ होना, नींद आना हो सकता है। अब बात कर लेते हैं Montair LC tablet के डोज के बारे में। तो एडल्ट में जनरली एक गोली दिन में एक बार दी जाती है। इस टैबलेट को भोजन से पहले या भोजन के बाद कभी भी ले सकते हैं। इसका साइड इफेक्ट नींद आना और डिजीनेस होने के कारण रात को सोते समय लेने पर बेटर फील होता है।
इस टैबलेट की precaution की बात करें तो प्रेग्नेंट लेडीज़ को इस टैबलेट को डॉक्टर के निगरानी में ही लेनी चाहिए। जिन्हें किडनी से संबंधित समस्या हो या जिसकी उम्र 12 साल से कम हो तब भी इस टैबलेट को नहीं लेनी चाहिए। ये थी जानकारी Montair LC tablet के बारे में। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद।